आज के वीडियो में मैं आपको Relationship Manager के बारे में बताने वाला हूं, जो कि बैंक्स में आपने आमतौर पर देखा होगा। अभी Relationship Manager की पोस्ट क्यों रखी गई है, इन्हें क्यों Relationship Manager कहा जाता है और क्या ऐसी ज़रूरत पड़ गई थी कि बैंक में एक अलग से पोस्ट बनाई गई, सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। दोस्तों, सबसे पहले ज़रूरत को समझते हैं। आप सभी को पता है कि जब भी कोई चीज़ हम खरीदने के लिए जाते हैं मार्केट में तो एक सेल्समैन होता है किसी भी दुकान में, जो कि आपको प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ बताता है, समझाता है और उसका एक तरीका होता है बताने का कि आपको हर एक चीज़ जो है अच्छी लगे, जो भी वो वस्तु बेच रहा है वो अच्छी लगे, आपको इंटरेस्ट आए उस चीज़ में, आपको उसके फ़ायदे बताता है, फ्यूचर में आपको क्या क्या उससे और ज़्यादा फ़ायदे होंगे उसके बारे में जानकारी देता है, ऐसा सब कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है। इसके बाद अगर वो चीज़ आप खरीद लेते हैं तो आपसे लगातार कांटेक्ट में रहता है। अगर आपको चीज़ में कुछ खराबी निकल कर दिखती है तो आप उनसे डायरेक्टली बोल सकते हैं। एक बंदा आपसे कांटेक्ट में रहता है, जब तक के गारंटी या वारंटी दी गई है तब तक वो आपसे कांटेक्ट में रहता है, इवन उसके बाद भी कांटेक्ट में रहता है, ताकि आपको किसी प्रकार की परेशानी ना हो। तो ये बंदा क्या है, ये आपसे रिलेशनशिप बिल्ड कर रहा है। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि जब एक कस्टमर खुश होगा तो वो और ज़्यादा लोगों को फीडबैक देगा और और ज़्यादा लोग हमसे जुड़ेंगे। इसी तरह बैंकिंग के सेक्टर में भी, क्योंकि आजकल आप देख रहे हो काफ़ी सारा कंपटीशन हो गया, काफ़ी सारे बैंक्स अवेलेबल है और हर एक के पास अलग अलग लोन की स्कीम्स हैं। आप लोन लेते हैं, उनको पता है लोन लेने वाले बहुत सारे लोन लेते हैं, लोग खाते खुलवाते हैं, जिसकी वजह से बैंक चलते हैं। तो अब अगर एक कस्टमर को कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, वो किसके पास जाएगा बैंक में? डायरेक्टली बैंक मैनेजर को परेशान तो नहीं करेगा, कैशियर को परेशान नहीं करेगा क्योंकि वो अपने काम में बिजी हैं, है ना। तो ऐसे समय पर एक बंदे की ज़रूरत होती है जो कि शांति से कस्टमर की बात को सुन सके, कस्टमर को समझ सके, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके और कस्टमर से एक ऐसा रिलेशनशिप बिल्ड कर सके जिससे कि कस्टमर सम, लंबे समय तक उस बैंक के साथ जुड़ा रहे। बैंक एक ऐसी चीज़ है जो कभी एक्सपायर नहीं होंगे। आपने जो चीज़ उनसे ली है, मतलब जो सर्विसेज आप ले रहे हो वो हमेशा ही लेने वाले हो। आप अपना पैसा वहाँ पर रख रहे हो या फिर लोन उनसे ले रहे हो, वो हमेशा ही चलने वाला है। ऐसा नहीं है कि आप दस साल के लिए लोन लिया उसके बाद आप बैंक से नाता तोड़ देंगे, है ना। हो सकता है आप उसमें एक बचत खाता खोल लें, उसमें एक चालू खाता खोल लें। तो ऐसे रिलेशन बनाने के लिए बैंक में भी ऐसे लोगों को तैनात किया जाता है कि भाई आप Relationship Manager हैं, आपको लोगों से डायरेक्टली रिलेशन बना कर रखना है ताकि बैंक जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जुड़ा रहे और बैंक चलता रहे। अब Relationship Manager जो होते हैं दोस्तों, इनकी ना वेतन काफ़ी अच्छा होता है। अब मैनेजर नाम में जुड़ा हुआ है तो आप समझ सकते हो वेतन भी उसी ग्रेड का होगा। इसके बाद इनकी तरक्कियों के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। जितना अच्छा ये काम करते हैं परफॉर्मेंस के बेस पर इन्हें ऊपर भी पहुंचाया जाता है। तो ज़्यादातर ये जो है बिक्री में सहयोग करते हैं और सेल्स टीम का काम भी देखते हैं। चलो मैं आपको अब डायरेक्टली लेकर चलता हूँ, इनके खास काम क्या है उनके तरफ मैं एक एक काम को अच्छे से आपको बता देता हूँ। तो जो पहला काम है दोस्तों, लोन खाते, चालू खाते और बचत खाते, इन खातों की फाइलों को अच्छी तरीके से जाँचना।
ये इनको काम दिया गया है कि आप ये तीनों खातों की फाइलों को अच्छे तरीके से जांचें, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है, वो आप देख करके बताएं। देखिए, जितने भी लोग बैंक में लगे हुए हैं वो अपने अपने काम में बिजी हैं। Relationship Manager का काम ये है कि सभी का काम आसानी से चलता रहे। अगर कुछ प्रॉब्लम चालू खाते में, बचत खाते में या लोन खाते में दिखाई देती है तो वो अपने अधिकारियों तक पहुंचाए और जो आ, मतलब जिस भी बंदे का वो खाता है, जिस भी कस्टमर का वो खाता है, उनको भी ये चीज़ पता लगनी चाहिए कि क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उन्हें सॉल्व किया जाए ताकि बैंक का काम और कस्टमर को भी कोई परेशानी ना हो और बैंक का काम भी चलता रहे। भारतीय जांच ब्यूरो लिमिटेड या CIBIL जिसको कहते हैं, उनकी रेटिंग को जांचना। इसके अलावा क्रेडिट टीम फाइलों की प्रगति को जांचना, कितनी प्रोसेस हो रही है उसको हमेशा देखते रहना, उसको चेक करते रहना और तैयार फाइलों को देखना, ये भी एक Relationship Manager का काम है। इसके अलावा और भी काम है, डीएसआई व डीएसटी से रिपोर्ट लेना आदि ऐसे काम जो हैं ये प्रोफेशनल्स के अंतर्गत आते हैं, रिलेशनशिप मैनेजर्स के अंदर आते हैं, जो कि ये सारा काम देखते हैं और सुचारू रूप से बैंक का काम चलता रहे इसको कंफर्म करते हैं। अभी हम जानेंगे कि योग्यता क्या लगेगी अगर आप एक Relationship Manager बनना चाहते हैं किसी बैंक में। तो आमतौर पर इन्हें आरएम कहा जाता है, जो कि आपको बैंक में मिल जाएंगे। तो ये बनने के लिए आपकी प्रशासनिक योग्यता काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, आपको मैनेजमेंट काफ़ी अच्छे तरीके से आना चाहिए, क्योंकि अगर मैनेजमेंट नहीं आ रहा है तो फिर आप जो है काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहेंगे और बहुत सारी चीज़ें आपको जो है परेशान भी कर जाएंगी। लोगों से बातचीत, कन्वर्सेशन काफ़ी अच्छे तरीके से आप कर सके, साथ ही साथ जो भी चीज़ें आप लोगों को दिखा रहे हैं। देखिए, मैंने जैसे कि शुरुआत में ही कहा था कि सेल्स टीम की का भी ये सहयोग करते हैं, तो सेल्स टीम की तरह आपको भी वो चीज़ आनी चाहिए कि लोगों के सामने कैसे प्रेजेंट किया जाए कोई चीज़। जब भी कोई कस्टमर आ रहा है तो आप उनके सामने प्रेजेंट कर सकें कि आपके खातों में क्या-क्या लाभ है। अगर वो लोन लेने के लिए आ रहा है तो उनको सारी स्कीम्स आप समझा सकें। और एक वो होता है ना सेल्समैन के जिस तरीके से बात करने का तरीका होता है कि हर एक चीज़ एक्सप्लेन भी कर दी, सामने वाले को सब कुछ समझ भी आ गया, वो आपके अंदर गुण होना चाहिए, तभी आप एक अच्छे Relationship Manager बन सकते हैं। आपकी नेटवर्किंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। इसका मतलब क्या है कि आपके काफ़ी लोगों से जान पहचान होनी चाहिए, तभी आप एक अच्छे Relationship Manager बन सकते हैं, क्योंकि रिलेशन बनाना ही आपका काम है। कस्टमर के साथ जितने अच्छे रिलेशन रहेंगे उतना ज़्यादा आपका काम अच्छा रहेगा। और न्यूमेरिकल एबिलिटी एबिलिटी होनी चाहिए दोस्तों। इसका मतलब क्या है कि आपको नंबरों वगैरह से थोड़ा सा ज़्यादा उनके साथ रिश्ता होना चाहिए। अगर आप नंबरों से कंफ्यूज हो जाते हैं, अगर आपकी मैथमेटिक्स काफ़ी अच्छी नहीं है तो बहुत प्रॉब्लम आपको होने वाली है, क्योंकि banking sector में छोटे मोटे जोड़ जोड़ना घटाना तो फटाफट आपको दिमाग में करना होता है, हर समय आप कैलकुलेटर लेकर के नहीं बैठ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि बैंकिंग सिस्टम के बारे में आपको सब कुछ पता होना चाहिए, उसकी जानकारी आपको अच्छी होनी चाहिए। अगर आपको बैंकिंग सिस्टम के बारे में कम जानकारी है तो आप ये काम बहुत ही गंदे तरीके से कर पाएंगे और शायद आपको नौकरी ही नहीं मिलेगी। तो आपको ध्यान देना है कि बैंकिंग सिस्टम के बारे में अच्छी खासी जानकारी हो, आपका कैलकुलेटिंग काफ़ी फास्ट हो, आप लोगों से बातचीत करने में काफ़ी अच्छे हो, जिनसे भी आप बात कर रहे हैं वो आपको पसंद करें, कुछ इस तरह की पर्सनालिटी आपकी हो, और सेल्स वाले गुण आपके थो, अंदर थोड़े से होने चाहिए। आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, अच्छे से प्रेजेंट कर सकते हैं अपनी चीज़ों को, वो आपके अंदर होना चाहिए। तो आप सोच रहे होंगे कि यार योग्यता तो सारी बता दी, लेकिन पढ़ाई क्या करनी है इसके लिए? तो चलो पढ़ाई की तरफ चलते हैं। मैं ऐसे कोर्सेज बताता हूँ जो आप करेंगे तो आप एक रिलेशनशिप मैनेजर बन सकते हैं ईजिली। तो पहला कोर्स है दोस्तों कि आप बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज में बीबीए करें, यानी कि बैचलर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स आप करें। ये कोर्स तीन साल का होगा, ये बैचलर्स डिग्री है। आप चाहें तो एमबीए कर सकते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस में, जो कि दो साल का कोर्स होगा। अगर आप ग्रेजुएट हैं ऑलरेडी तो आप मास्टर्स कीजिए, एमबीए कीजिए, उसके बाद भी आप ये कोर्स कर ये नौकरी कर सकते हैं। आप अगर ट्वेल्थ पास हैं तो बीकॉम कर सकते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस में, उसके थ्रू भी आपको ये नौकरी मिल सकती है, लेकिन बीबीए करना थोड़ा ज़्यादा अच्छा ऑप्शन होगा। हालांकि दोनों के दोनों ही करने में थोड़ा जो फीस है उसके स्ट्रक्चर में काफ़ी चेंजेस डिफरेंसेस देखने मिलते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना और आप सोच रहे हैं कि यार मैं ग्रेजुएट हूँ ऑलरेडी और एमबीए करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो आप डिप्लोमा भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो पीजीडीएम कर सकते हैं, वो होगा बैंकिंग एंड फाइनेंस में। तो बैंकिंग एंड फाइनेंस को आपको सिमिलर रखना है, बाकी कोर्सेज आप देख सकते हैं, एमबीए चाहे कर लो, बीबीए कर लो, बीकॉम कर लो, बैंकिंग से एमबीए कर लो। Advance financial planning and wealth management में भी आप पीजी डिप्लोमा करेंगे तो भी आप ये पोस्ट तक पहुँच सकते हैं। कॉमर्स और मैथ्स के जो स्टूडेंट्स होते हैं दोस्तों, मैथ्स साइंस जिन्होंने पढ़ी है, उन लोगों के लिए काफ़ी आसान हो जाता है इस पोस्ट तक पहुंचना, क्योंकि वो फटाफट बीबीए बीकॉम कर सकते हैं, है ना। लेकिन काफ़ी सारे बैंक जो है सिर्फ एमबीए को ही अलाउ अलाउ करते हैं, तो एमबीए ही कर करके वहाँ पर जाना पड़ता है। काफ़ी सारे बैंक जो है वो बैचलर्स डिग्री पर भी अलाउ कर देते हैं। शुरुआती सैलरी जो होगी, सैलरी सैलरी पर आ जाते हैं तो शुरुआती सैलरी जो होगी दोस्तों वो होगी लगभग बीस हज़ार से तीस हज़ार रुपये, लेकिन समय के साथ आपका इसमें जो है ग्रेड बढ़ता जाता है और आपको अच्छी खासी पेमेंट मिलने लग जाती है। बीस हज़ार रुपये इनिशियल स्टेज पर कोई बुरी बात नहीं होती है। और जैसे जैसे आप सीनियर लेवल पर चले जाते हैं, यानी कि आपका प्रमोशन होता जाता है, फिर तो आपको पता ही है बैंक में काफ़ी ज़्यादा पैसे आप कमा सकते हैं। तो ये है दोस्तों रिलेशनशिप मैनेजर के बारे में सारी बातें। अगर आपको अभी कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर भेज देना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कर देना यार। धन्यवाद।